तो जो टॉपिक आज हम लोग पढ़ेंगे it is known as minors and cofactors. Minors and cofactors की अगर हम बात करें तो माइनर होता है छोटा, तो इसको आप ऐसे मान सकते हैं कि किसी डिटर्मिनेंट या किसी मैट्रिक्स का एक छोटा सा हिस्से को हम माइनर बोलेंगे, ठीक है। तो हम लोग यहाँ पे बात करते हैं सबसे पहले for two cross two matrix. हम जब भी माइनर की बात करेंगे, माइनर जो है वो हमेशा एक स्क्वायर मैट्रिक्स का ही होगा। तो for two cross two matrix A is equals to, मैं इसको ऐसे ले लेता हूं, ए बी सी डी। तो आप देखें यहां पे जब मैं मैट्रिक्स की बात करूंगा तो <clears throat> पहले एलिमेंट का जो माइनर है, यानी ए का जो माइनर है, उसको हम एम वन वन से डिनोट करेंगे, ठीक है। और जिस एलिमेंट का माइनर लेंगे उसकी रो और उसका कॉलम को छोड़ देंगे, मतलब we leave that row and column, जो पीछे बचेगा वो माइनर होगा। जैसे कि यहाँ पे M one one is equals to A और इसको छोड़ दीजिए, ए बी वाली रो को छोड़ दीजिए, इसी वाली कॉलम को छोड़ दीजिए, पीछे क्या बचा, पीछे बचा डी। इसी तरह से हम लोग M one two, M two one और एम टू टू की बात करेंगे। तो यहां पे अगर हम बात करें तो अब नेक्स्ट जो हम लोग ले रहे हैं वो एम वन टू ले रहे हैं, यानी फर्स्ट रो सेकंड कॉलम का एलिमेंट, यानी बी। तो जिस भी एलिमेंट का हम लोग माइनर लेंगे उसकी रो और उसका कॉलम छोड़ देंगे। जैसे एम वन टू छोड़ा तो ये आ गया हमारे पास C. Then second row first column, second row first column is C, तो उसकी रो और कॉलम छोड़ेंगे, जो पीछे बचेगा दैट विल बी माइनर। और इसी तरह से एम टू टू में जब हम इस एलिमेंट का यानी डी का रो और कॉलम छोड़ेंगे तो हमें क्या मिलेगा, हमें यहाँ पे उसका मैट्रिक्स मिल जाएगा, उसका माइनर मिल जाएगा, ठीक है। चलिए जी, तो टू क्रॉस टू में हमारे पास सिंपल है, जो हम लोगों ने एलिमेंट, बेसिकली माइनर क्या होता है, जिस एलिमेंट का आप माइनर लेके चल रहे हैं उसका रो और कॉलम छोड़ दीजिए, जो पीछे बचेगा वो हमारे पास माइनर होगा। तो आपके पास ये टू क्रॉस टू में इतना ज्यादा आपको क्लियर नहीं होगा क्योंकि चीजें बिल्कुल सीधी सीधी हो रही थी। थ्री क्रॉस थ्री में एक बार इसको चेक करेंगे तो आप इसको ध्यान से सभी लोग ऑब्जर्व करेंगे, everybody you all will observe it very very carefully. तो अब देखें यहाँ पे for a three cross three cross three matrix A is equals to, कुछ भी ले लूं मैं अगर यहाँ पे, सपोज फिलहाल ए बी सी की शेप में लिखता हूं इसको, D E F G H I. अब आपको पता है कि A is first row first column element, तो यहाँ पे हमारे पास क्या आ जाएगा, M one one is equals to, ये रो छोड़ दीजिए, उसका कॉलम छोड़ दीजिए, तो हमारे पास क्या बचेगा, हमारे पास आएगा, ध्यान से देखना अभी, हमारे पास बचेगा ई एफ, जैसे हम डिटर्मिनेंट में करते थे, E F H I, and then इसका डिटर्मिनेंट वैल्यू आ जाएगा हमारे पास E I minus F H. Similarly M one two यानी फर्स्ट रो सेकंड कॉलम का एलिमेंट, तो यहां पे हमारे पास क्या आ जाएगा, इसको छोड़ेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, D F G I, this is D I minus G F. Similarly M one three को लेके चलेंगे तो आपको सी वाला रो और सी वाला कॉलम छोड़ देंगे तो आपके पास बचेगा डी ई जी एच। इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो आएगा D H minus E G. In the same way अगर हम लोग देखें M two one second row first column का एलिमेंट, अब सेकेंड रो फर्स्ट कॉलम का एलिमेंट आ गया डी, इसकी रो और इसको कॉलम छोड़ दें तो हमारे पास जो पीछे बचेगा वो बचेगा B C H I और ये बन जाएगा B I minus C H. M two two की अगर हम बात करें तो A C G I it is equals to A I minus C G and M two three इसी तरह से बच्चे बनेगा हमारे पास क्या, ये हमारे पास बन जाएगा M two three second row third column, यानी एफ को देखें, एफ वाली रो को छोड़ दें, एफ वाले कॉलम को छोड़ दें तो हमारे पास बचेगा ए बी जी एच और इसको पुत्र जी सॉल्व करेंगे तो आएगा A H minus B G. फिर इसी तरह से एम थ्री वन तो आपके पास क्या बन जाएगा B C E and F, तो ये आपके पास बन जाएगा B F minus E C. M three two is equals to A D C F, तो ये बन जाएगा आपके पास A F minus C D and then in the same way M three three हम लोगों को फाइंड आउट करना है तो ये हमारे पास बन जाएगा A B D E, that is A E minus B D. तो इस तरह से हम इसके Minors फाइंड आउट कर सकते हैं। एक एग्जांपल भी देख लेते हैं साथ के साथ टू क्रॉस टू मैट्रिक्स की। For let B is equals to six five minus seven and three. तो जैसे हमने ऊपर किया हम इसको ऐसे सीधा डायरेक्टली लिख सकते हैं। एम वन वन रो और कॉलम छोड़ देंगे तो थ्री, एम वन टू वो रो और कॉलम छोड़ेंगे तो minus seven, M two one हम लोगों ने माइनस सेवन को छोड़ दें उसकी रो और कॉलम को तो फाइव, और M two two is equals to six. तो यहाँ तक हम लोगों ने सीखा कि माइनर कैसे होते हैं और हमने एक एग्जांपल भी देखी टू क्रॉस टू की। आगे भी अभी थ्री क्रॉस थ्री मैट्रिक्स की भी बात करता हूँ। फिलहाल आप इसको जरा देखें, समझे और जो नई चीज समझ आई वो पूछे। नाउ Minors हम लोगों ने देखा कि Minors कैसे आएंगे। मेन फंडा है माइनर का कि जो एलिमेंट हम लोग लेके चल रहे हैं उसकी रो और कॉलम को छोड़ देंगे और बाकी जो बचेगा हम उसको लेके चलेंगे। मतलब किसी भी एलिमेंट का माइनर हम इसी तरह से निकालेंगे, ठीक है। तो ये माइनर हमने एक एग्जांपल के थ्रू निकाला, बट हम लोग एक नई चीज यहाँ पे सीखने वाले हैं। अब माइनर की बात तो अभी तक हो रही थी, अब हम बात करेंगे किसकी, Cofactors की। Cofactors को अब आप सब लोग ध्यान से देखेंगे, Cofactors को आप सब ध्यान से देखिए। किसी भी रो या किसी भी कॉलम के कोफैक्टर को हम ऐसे लेंगे, minus one raise to power I plus J into M I J. Now ये क्या चीज है? ये थोड़ी सी अजीब सी चीज दिख रही है कि यार ये क्या लिख दिया सर ने, ठीक है। कोफैक्टर क्या है? Cofactor is minus one raise to power I plus J into M I J. अब इसका मतलब क्या है? फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल अगर मुझे सी वन वन निकालना है तो मैं लिखूंगा minus one raise to power one plus one into, into M one one, जो भी एम वन वन है उसके साथ ये मल्टीप्लाई कर दूंगा, ठीक है। अब minus one raise to power two हो जाएगा, और अगर माइनस वन की पावर इवन है तो वो पॉजिटिव रहेगा, तो ये एम वन वन ही आएगा। लेकिन अगर सी वन टू निकालना है तो it is minus one raise to power one plus two into M one one. अगर ऑड नंबर की पावर नेगेटिव है माइनस, तो ये एम वन टू हो जाएगा। यानी अगर सी वन वन के लिए वैल्यू सेम रहेगी, सी वन टू के लिए वो वैल्यू चेंज हो जाएगी। फिर C one three, one three क्या है? Minus one raise to power one plus three, one plus three होता है four, minus one raise to power four हो गया इवन, इवन नंबर है वन प्लस थ्री जो मैं ऊपर लिख रहा हूं, इंटू एम वन थ्री, ये पॉजिटिव एम वन थ्री आ जाएगा। लेकिन अगर C two one is equals to अगर लेके चलेंगे तो minus one raise to power two plus one into M two one आ जाएगा, and that is equals to minus M two one. अब आपको मैं एक चीज समझाता हूं, याद कराता हूं। जब हम डिटर्मिनेंट लेते थे तो मैं आपको बोलता था कि यार आपको साइन लेने हैं plus minus plus minus plus minus plus minus plus, alternately sign लेने हैं पॉजिटिव नेगेटिव। और मैंने आपको एक चीज बोली थी तब कि मैं आपको ये आगे बताऊंगा कि ये साइन नेगेटिव पॉजिटिव नेगेटिव क्यों लिए जाते हैं। ये इन को फैक्टर की वजह से ये साइन पॉजिटिव नेगेटिव आता है। अब यहाँ पे मैं लिखने वाला हूं सभी को फैक्टर्स, तो ये को फैक्टर क्या आएगा? दिस इंप्लाइज दैट, अब ध्यान से सभी लोग देखेंगे, सी वन वन सेम है जैसे हमने M one one find out किया तो it is twenty three, C one two is minus thirty two, C one three is nineteen, C two one is minus thirteen, C two two is nineteen, C two three is minus eleven. इस बात को समझते हैं, चलिए दोबारा से देखिए। एम वन वन और सी वन वन के साइन सेम है, वैल्यू सेम रहेगी लेकिन साइन भी सेम है, तो इसलिए यहां भी प्लस लिखा गया, यहां भी प्लस लिखा गया। लेकिन जब हम लोग एम वन टू और सी वन टू को कंपेयर कर रहे हैं तो वैल्यू सेम है लेकिन साइन नेगेटिव हो जाएगा, बिकॉज हमने ये यहां पे सीखा कि C one two is equals to minus of M one two, मतलब वैल्यू सेम रहेगी लेकिन साइन चेंज हो जाएगा। तो ये साइन ऑल्टरनेटली चेंज हो रहा है, plus minus plus minus plus minus, और ये आपको किसकी वजह से मिल रहा है? ये आपको इसकी वजह से मिल रहा है negative sign, minus one raise to power I plus J. किसकी वजह से मिल रहा है? Minus one raise to power I plus J की वजह से आपको साइन नेगेटिव या पॉजिटिव मिल रहा है। ये साइन नेगेटिव या पॉजिटिव इसकी वजह से आ रहा है। दैट इज वाई जब हम लोग यहाँ पे बात कर रहे हैं, एक बार हमारी वैल्यू पॉजिटिव ले रहे हैं, फिर नेगेटिव, फिर पॉजिटिव, फिर नेगेटिव, फिर पॉजिटिव, फिर नेगेटिव, एंड देन अगेन इसकी वैल्यू हमारे पास आएगी सी थ्री वन इज, अब मेरी बात ध्यान से सुनना, जो वैल्यू पॉजिटिव है तो इसका मतलब दोनों की वैल्यू सेम रहेगी, और जो वैल्यू नेगेटिव होगी तो साइन चेंज हो जाएगा। अब जैसे सी थ्री वन में हमने देखा पॉजिटिव है, प्लस है, ऊपर देखें प्लस, माइनस थ्री के ऊपर प्लस है, सी थ्री वन क्या आएगा? Minus one raise to power three plus one which is minus one raise to power four which is plus. जब हमारे पास प्लस आता है तो वो साइन सेम रहते हैं, यानी ये माइनस टू का माइनस टू ही रहेगा, ये चेंज नहीं होगा। लेकिन जब मैं यहाँ पे सी थ्री टू लिख रहा हूं तो ये प्लस टू हो जाएगा, and in the same way अगर सी थ्री थ्री लिख रहा हूं तो ये माइनस वन हो जाएगा। तो मेरे कहने का मतलब और ये बताने क्या, ये बताना है आपको कि जब हम लोग बात कर रहे हैं माइनर्स और कोफैक्टर की, तो माइनर और कोफैक्टर की वैल्यू सेम रहेगी, सिर्फ साइन प्लस या माइनस में डिफरेंस रहेगा, मतलब साइंस ऑल्टरनेटली चेंज होगा, plus then minus then plus then minus then plus then minus. तो हमने तीन बातें का ध्यान देना है। नंबर वन, माइनर और कोफैक्टर्स की वैल्यू सेम रहेगी। नंबर टू, साइंस चेंज होते हैं, पहला वाला प्लस सेम रहेगा, दूसरा वाला माइनस में आ जाएगा, तीसरा वाला प्लस, चौथा वाला माइनस में आ जाएगा। ऐसे ही हम लोग देख रहे हैं C one one, C one two, C one three, C two one, तो हर अल्टरनेट वैल्यू जो है उसका साइन चेंज होता जा रहा है। और तीसरी बात यहां पे ये कि अगर हमारे पास साइन चेंज होगा तो प्लस वाला माइनस में चेंज हो जाएगा, माइनस वाला प्लस में रहेगा, और अगर साइन सेम रहेगा तो प्लस वाला प्लस में रहेगा, माइनस वाला माइनस में ही रहेगा। तो ये तीन चीजों को आपने ध्यान रखना है जब हम माइनर और कोफैक्टर्स की बात कर रहे हैं। तो चलिए एक और एग्जांपल पे बात करते हैं, एक और क्वेश्चन लेते हैं। Now let B is equals to six minus three four and minus seven. अभी इससे एक चीज आपको मैं बताने वाला हूं, सभी लोग ध्यान से देखेंगे। नाउ आप सबको बच्चे यहाँ पे पता है कि मैं एम वन वन क्या ले सकता हूं। M one one is minus seven, M one two is four, M two one is minus three, M two two is six. Now let us understand कि जब हम टू क्रॉस टू में आ रहे हैं तो पहला plus, then minus, then minus and then plus, ये ध्यान रखना आपने। क्यों? क्योंकि ये हमारे पास, अ, सेकंड और फर्स्ट कॉलम का एलिमेंट है। तो सेकंड और फर्स्ट कॉलम का एलिमेंट अगर आप देखें तो कैसे आएगा, लेट अस अंडरस्टैंड दैट। मैं इसको थोड़ा सा एलेबोरेट करके लिखूंगा, फिर हम लोग इसको डायरेक्टली लिखेंगे। तो देखें ये आएगा हमारे पास C one one is equals to minus one raise to power one plus one into minus seven, minus one raise to power two is one into minus seven, it is equals to minus seven. तो मैं आपको क्या बताना चाह रहा था, अगर ऊपर प्लस है तो साइन चेंज नहीं होगा, माइनस सेवन यहाँ पे था तो यहाँ भी माइनस सेवन ही रहेगा। नेक्स्ट देखते हैं C one two minus one raise to power one plus two into four, this is minus one into four is equals to minus four. तो चलिए समझते हैं इस बात को। जहां पे साइन माइनस का था तो प्लस वाला माइनस में हो गया, तो कोफैक्टर और माइनर की वैल्यू तो सेम रहती है, सिर्फ साइन चेंज होता है डिपेंडिंग अपॉन कि हम क्या कर रहे हैं। नेक्स्ट देखते हैं C two one minus one raise to power two plus one into minus three minus one into minus three, it is equals to plus three. And in the same way C two two is equals to minus 1 raised to power 2 plus 2 into minus 7, sorry, into 6.
और ये आपके पास क्या आ जाएगा, one into six is equals to six. तो आपने देखा जहां जहां पे प्लस था वो साइन सेम रहे और जहां जहां पे माइनस था उनके साइंस माइनस के चेंज होके कोफैक्टर्स मिले। तो हम इसको डायरेक्टली ऐसे बात कर सकते हैं, ठीक है जी। तो <coughs> ये आपने कर लिया, ये आपने देख लिया। अब आप मेरे लिए क्या करेंगे, एक इस मैट्रिक्स का कोफैक्टर निकालेंगे, one two one three two one one three four. तो आपको मुझे इसके कोफैक्टर्स निकाल के देने हैं, ठीक है, या आप मुझे सिर्फ माइनस निकाल के दीजिए, मैं कोफैक्टर निकाल लूंगा उसके बाद फिर आपसे बात करता हूँ। शाबाश, everyone will be trying and then we will move ahead. तो चलिए जी, मैं भी एक बार इनको लिख देता हूँ। इफ आई राइट इट, तो हम इसको एक बार लिखेंगे M one one is equals to five, M one two is equals to eleven, M one three is equals to seven, M two one is equals to five, M three M two two is equals to three, then M three one is equals to zero, M three two is equals to minus two and M three three is equals to minus four. ठीक है जी। अब हम लोग यहाँ पे बात करेंगे, इफ वी सी दिस, तो हम यहाँ पे बात करेंगे और सी वन सी को फैक्टर निकालेंगे। C one one is five, C one two is minus eleven, C one three is seven, sorry C two one is minus five, C two two is three, C two three is minus one, C three one is zero, C three two is plus two and C three three is minus four.
अब हम लोग क्या करते हैं, हम इसको ऐसे, हम तीन चीजें अभी हम लोग यहाँ पे लिखने वाले हैं। सबसे पहले हम लिखेंगे यहाँ पे, हम को फैक्टर्स के जो मैट्रिक्स होता है ना, को फैक्टर के मैट्रिक्स को हम सी से डिनोट करते हैं। किससे? सी से। और इसको हम ऐसे लिख देते हैं, सी से लिखेंगे तो ये आ जाएगा C one one, C one two, C one three, C two one, C two two, sorry this is minus five, just a second, तो ये आ जाएगा हमारे पास minus five, minus three and minus one, zero, two, minus four. ये हमने क्या लिखा, हमने को फैक्टर्स वाला मैट्रिक्स लिख दिया, जितने भी को फैक्टर्स निकले थे उसका मैट्रिक्स बना दिया। नाउ जो नई चीज सीखने वाले हैं आप, वो है कि एडजॉइंट, एक नया टर्म है, adjoint of A is transpose of C. Adjoint of A हमारे पास आएगा सी का ट्रांसपोज, ठीक है। तो हमारे पास यहाँ पे अगर हम बात करें तो ये बनेगा adjoint of A is equals to C का ट्रांसपोज। नाउ ये हमारे पास एडजॉइंट का मैट्रिक्स एडजॉइंट बन गया। नाउ अगर मुझे एडजॉइंट ऑफ ए अब लिखना है तो what I will be writing it as, I will be writing it as adjoint of A is equals to इसका ट्रांसपोज किसका, five minus eleven seven minus five three minus one zero two minus four, and adjoint of A is equals to हमारे पास क्या आ जाएगा, five minus eleven seven minus five three minus one zero two minus four. ये हमारे पास एडजॉइंट ऑफ ए आ गया। अब आप सोच रहे होंगे कि मैंने एडजॉइंट लिखा क्यों, क्यों जरूरत पड़ी मुझे एडजॉइंट आपको बताने की, ठीक है, बिकॉज अभी हम एक और नई चीज सीखने वाले हैं यहाँ पे कि आपको पता होना चाहिए कि भाई एडजॉइंट हमने यूज करना है। तो यहाँ पे हम एक नई चीज सीखेंगे। Also inverse of a matrix is equals to one upon determinant of A into adjoint of A. ये हम लोगों ने एक नई चीज सीखी यहाँ पे। अब आप सोचेंगे इनवर्स ऑफ मैट्रिक्स क्या है, इसके बारे में भी मैं अभी बात करता हूँ।
इनवर्स ऑफ मैट्रिक्स क्या होता है? इनवर्स ऑफ मैट्रिक्स होता है कि हम लोगों ने याद करिए एक हमने बात सीखी थी कि मल्टीप्लिकेशन में कि for any matrix A, A into A inverse is equals to I. Just a second, ये दिख नहीं रहा है, मैं एक मिनट इसको चेंज कर दूं। हम लोगों ने सीखा था A into A inverse is equals to I is equals to A inverse into A, यानी हर एक मैट्रिक्स के लिए एक उसका इनवर्स, यूनिक इनवर्स एग्जिस्ट करता है, जिसको अगर हम लोग प्रोडक्ट करें तो वो उन दोनों का प्रोडक्ट जो है वो हमें आई देता है। दैट मीन्स आइडेंटिटी मैट्रिक्स देता है। ठीक है, वो क्या देता है? वो आइडेंटिटी मैट्रिक्स देता है। तो इस सब के लिए ही हम लोगों ने ये चीज सीखी कि ए इनवर्स क्या होता है, one upon determinant of A into adjoint of A. अब हमारे पास यहाँ पे मैट्रिक्स ए गिवन था, हमने कोफैक्टर भी निकाल दिए, हमने एडजॉइंट भी निकाल दिया। अब हम लोग क्या करेंगे, हम डिटर्मिनेंट निकालेंगे। ठीक है, अभी मैं आपको एक और चीज सिखाने वाला हूं। तीन नई चीजें सीखी हमने अभी तक, Minors निकालना सीखा, कोफैक्टर निकालना सीखा, एडजॉइंट निकालना सीखा, तीसरी चीज। चौथी चीज हमें इनवर्स का पता होना चाहिए, ये कैसे निकालेंगे। और पांचवी चीज आपको फाइंड आउट करने वाला हूं कि हम लोग we can also find the value of any determinant as summation of R summation of Aij into Cij. अब इस बात को हमने समझना है। Here value of determinant is, या तो हम A11 into C11 plus A12 into C12 plus A13 into C13 लिख सकते हैं, या हम इसको ऐसे लिख सकते हैं A11 into C11 plus A21 into C21 plus A31 into C31, इस तरह से लिख सकते हैं। कहने का मतलब यह है कि हम लोग हर एक रो के एलिमेंट्स को उसके अगर को फैक्टर के साथ मल्टीप्लाई कर दें या हर एक कॉलम के एलिमेंट को उसके को फैक्टर के साथ मल्टीप्लाई कर दें तो हमें वैल्यू ऑफ डिटर्मिनेंट मिल सकता है। यानी ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ इन्हीं दो से आएगा, आप कोई भी रो कोई भी कॉलम ले सकते हैं, जैसे A two one into C two one.
A two two into C two two, A two three into C two three ले सकते हैं, या आप कुछ भी ले सकते हैं। कहने का मतलब आप फर्स्ट रो थर्ड कॉलम भी ले सकते हैं, A one three into C one three, A two three into C two three plus A three three into C three three ले सकते हैं। सो दिस इज, हम लोग जनरली जो डिटर्मिनेंट निकालते हैं ना, वो हम यही यूज कर रहे होते हैं अननोइंगली, लेकिन हमें पता नहीं होता। तो अगर आप मुझे determinant of A find out करना है तो मैं किसी भी उसको लेके चल सकता हूँ, A one one into C one one plus A one two into C one two plus A one three into C one three. Now let us check कि हमारे पास ए वन वन क्या था, वो था one two and one. Okay, A one one was one, A one two was two and A one three was one. इसी तरह से हम चेक करेंगे C one one, C one two और सी वन थ्री क्या है। C one one is five, C one two is minus eleven, C one three is seven. तो फाइव माइनस इलेवन और सेवन आ जाएगा। तो into five plus minus eleven plus seven आ जाएगा। तो this is five minus twenty two plus seven, this is twelve minus twenty two, this is minus ten. तो ये हमने एक नई चीज सीखी। अब आपके पास डिटर्मिनेंट निकालना आपने सीख लिया, इसी तरह से आपने कोफैक्टर निकालना सीख लिया, आपने एडजॉइंट निकालना सीख लिया। अब इसके लिए ए इनवर्स कैसे आएगा? One upon determinant of A into adjoint of A. आपने सब चीजें ऑलरेडी पिछली स्लाइड में फाइंड आउट की हुई है, हमने सिर्फ इसकी वैल्यूज को यूज करना है। One upon minus ten into क्या बन जाएगा? इंटू बन जाएगा, लेट अस सी, ये आ जाएगा हमारे पास फाइव माइनस इलेवन सेवन, ठीक है, फाइव माइनस इलेवन सेवन, चलिए जी, five minus eleven seven, then minus five एक मैंने पढ़ा, three minus one, three minus one, zero, two minus four. तो ये हमारे पास क्या आ गया, this is what, this is the inverse of a matrix. और अगर मैं चाहूं तो मैं इसको ऐसे भी लिख सकता हूं, Minus five upon ten, five upon ten, zero, eleven upon ten, minus three upon ten, minus two upon ten, seven upon ten, फिर one upon ten and four upon ten. तो जी ये हमारे पास इसका इनवर्स आ गया। तो हमने बहुत अलग अलग चीजें आज सीखी, माइनर निकालना सीखा, कोफैक्टर निकालना सीखा, उसके बाद एडजॉइंट निकालना सीखा, डिटर्मिनेंट को नए तरीके से निकालना सीखा, एंड फाइनली हमने इनवर्स निकालना सीखा। तो इसको आप जरा एक बार गो थ्रू करिए, फिर मैं आगे आपसे बात करता हूँ। And see you in the next session. जय हिंद।
जय हिंद सर।
और इसके ना दो।